मेडिकल लोगों को एक हज़ार रुपये मिलता है और फिर समाप्त हो जाता है, पता नहीं चलता है कि मेडिकल का पैसा जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सभी कर्मचारियों को Health insurance होने वाली है, चाहे वह पेंशनर हो या अभी प्रेजेंट में कार्यरत हो। देखिए, उन पर आश्रित सदस्यों को सम्मिलित के रूप में पाँच लाख रुपये प्रति वर्ष की अवधि सीमा के अंतर्गत स्वास्थ्य बीमा लाभ किया जाना है। योजना सभी क्षेत्र में जितने भी कर्मचारी कार्यरत है या सेवानिवृत्त हो चुके हैं, सभी को ये लाभ मिलेगा। ये रहा department of health medical education and family welfare, Jharkhand government health insurance. Last में सबमिट कर देंगे। मेरे चैनल पर सभी को जोहार। सरकार ने कर्मचारियों को बहुत बड़ी सौगात दी है। सबसे पहले सरकारी कर्मचारियों को एनपीएस के बदले ओपीएस दिया, फिर स्वास्थ्य बीमा दे रही है, तो बहुत अच्छी खबर है उन सरकारी कर्मचारियों को जो रिटायर कर गए हैं, पेंशनर है, उनको सभी को बहुत बड़ी सौगात दी है हमारे झारखंड सरकार ने। तो देखिए क्या सौगात दी है, क्या ये है, किस तरह से ये भरेंगे, स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ कैसे उठाएंगे, कैसे भरना है, तो इस सभी पहलुओं पर हम बात करेंगे। तो मेरे चैनल पर बने रहें। मेडिकल लोगों को एक हज़ार रुपये मिलता है और फिर समाप्त हो जाता है, पता नहीं चलता है कि मेडिकल का पैसा जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जब लोग गंभीर बीमारी से ग्रसित होते हैं तो उन्हें मोटा रकम का इलाज कराना पड़ता है, उसमें लोगों को दिक्कत होता है। तो इसी को देखते हुए झारखंड सरकार ने राज कर्मियों को और सेवानिवृत्त कर्मियों को झारखंड राज्य स्वास्थ्य बीमा योजना से जोड़ने की पहल की है, जो बहुत अच्छी खबर है। और अंतिम तिथि के बात किया जाए, फॉर्म कैसे भरेंगे, इन सभी पहलुओं पर आइए विचार करते हैं, बात करते हैं। तो मेरे चैनल पर देखिए, शुरुआत करते हैं। स्वास्थ्य स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग झारखंड सरकार का है। स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं कल्याण विभाग प्रेस विज्ञप्ति कह रहा है कि यहाँ देखेंगे, पहले सबसे शुरुआत करते हैं मुख्य मुख्य चीज़। देखिए, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के वेबसाइट ये है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के वेबसाइट है। इसी वेबसाइट पर हम लोग को क्लिक लिंक पर क्या करना है, इसको भरना है, है ना। ये लिंक है और इस लिंक पर झारखंड राज्य स्वास्थ्य बीमा योजना एम्प्लॉई पोर्टल में अपने एवं अपने परिवार के सदस्यों से संबंधित जानकारी ऑनलाइन उपलब्ध आवेदन प्रपत्र में सभी सूचनाओं को अंकित कर सबमिट करेंगे। मतलब इस जो लिंक को देख रहे हैं, इसी लिंक पर हम लोग उस पर क्लिक करेंगे, यानी तो इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे और फिर वेबसाइट पर क्लिक करके उसमें जितने चीज़ दिए गए हैं, मांगे जा रहे हैं सूचनाएं, अपने और अपने परिवार से संबंधित सभी को बारीकी से भरना है, सूचनाओं को अंकित करना है, उसके बाद सबमिट करेंगे। ऑनलाइन सबमिट किए गए आवेदन प्रपत्र को डाउनलोड करके जो हम सबमिट करेंगे, जो हम भरेंगे, उसको फिर हम डाउनलोड करेंगे और उसके हार्ड कॉपी में अंकित सभी सूचनाओं का सत्यापन सत्यापन वेरिफिकेशन भी करवाना है। कार्यरत कर्मियों के मामले में उन, उनके संबंधित निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी जीडीओ कार्यालय प्रधान से कराकर पुनः उपयुक्त वेबसाइट पर अपलोड किया जाना है। मतलब जो चीज़ हम भरेंगे उसको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद अपने कार्यालय के जो निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी होते हैं उनसे सत्यापन कराकर फिर वेबसाइट पर अपलोड करना है। सेवानिवृत्त कर्मियों के मामले में हार्ड कॉपी में अंकित सूचनाओं का सत्यापन उनके सेवानिवृत्ति की तिथि की अंतिम पदस्थापना कार्यालय, जहां से पेंशन प्रपत्र का अग्रसारण किया जा गया है, कार्यालय प्रधान के निकासी बैंक पदाधिकारी से कराकर पुनः उपयुक्त वेबसाइट पर अपलोड किया जाना है। मैंने जो रिटायर कर गए हैं, सेवानिवृत्त हो चुके हैं और वे पेंशन भोगी हैं, पेंशन ले रहे हैं, तो उन्हें अपने कार्यालय प्रधान या निकासी बैंक पदाधिकारी से सत्यापित करा के फिर अपलोड करना है। संबंधित कार्यालय प्रधान या निकासी एवं व्यय पदाधिकारी डीडीओ के स्तर से सत्यापन कराए जाने में कठिनाई होने की स्थिति में, यदि सत्यापन कराए जाने में कठिनाई होती है तो वैसी स्थिति में किसी जिले के कार्यपालक दंडाधिकारी के समक्ष शपथ पत्र में एफिडेविट के माध्यम से सत्यापित कराया जाना है। तो सत्यापित कब कराया जाना है? कहता है कि संबंधित कार्यालय प्रधान या निकासी बैंक पदाधिकारी डीडीओ के स्तर से, यदि डीडीओ के स्तर से सत्यापन कराए जाने में कठिनाई होती है, क्या डीडीओ के स्तर से सत्यापन कराए जाने में कठिनाई होने की स्थिति में किसी जिले के कार्यपालक दंडाधिकारी के समक्ष शपथ पत्र एफिडेविट के माध्यम से सत्यापित कराया जाना है। हमने किसी भी हालत में आपको सत्यापन कराना है। तो ये रहा इम्पोर्टेंट। अब इसका मैनुअली देखते हैं कि मैनुअली क्या है, उसका फिर से किसको और देखेंगे कि किसका किसका ये लाभ होगा, किन लोगों को लाभ होगा। तो देखिए ये रहा department of health medical education and family welfare, Jharkhand government health insurance, है ना। सभी कर्मचारियों को Health insurance होने वाली है, चाहे वह पेंशनर हो या अभी प्रेजेंट में कार्यरत हो। देखिए सबसे पहले कैसे भरेंगे कि साइट में गए आप, जो साइट दिखाए थे उसमें गए और उसमें जाने के बाद employee pensioner information sheet login पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर नाम भरेंगे, अपना नाम और ईमेल आईडी भरेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद ओटीपी पर क्लिक करेंगे, है ना, ओटीपी डालेंगे, एडमिन लॉगिन में जाएंगे। उसके बाद फिर से यहाँ आपको फिर से लॉगिन करना है और आपको यहाँ भरना है इसे यहाँ की एम्प्लॉय पेंशनर अदर, तो मान लो एम्प्लॉय है तो एम्प्लॉय पर क्लिक करेंगे, फिर नेम लिखेंगे, कैपिटल अक्षर में नाम लिखना है, फादर्स नेम लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, ये तो सिंपल है। फिर एज लिखेंगे, जेंडर और marital status, mobile number, Aadhaar number, ये सब डालेंगे, ठीक है। और उसके बाद प्रोवाइडेड फंड टाइप और नंबर डाल देंगे, पीएफ नंबर, अपलोड फोटो, फोटो पर यहाँ पर चूज फाइल है, वहाँ पर अपना फ़ोटो रहेगा, अपना डाल लीजिएगा। वहाँ पर से फिर इसमें क्या करेंगे, फ़ोटो पर अपलोड करेंगे। उसके बाद मेलिंग एड्रेस है ना, मेलिंग एड्रेस, उसके बाद डिपार्टमेंट, उसका नेक्स्ट पेज खुलेगा। तो नेक्स्ट पेज में क्या आएगा, देखिए नेम ऑफ डिपार्टमेंट, अपने डिपार्टमेंट का नाम लिखना है, है ना। उसके बाद पार्टिकुलर्स ऑफ द ऑफिस, तो office particular of the office where serving और रिटायर, जहाँ सर्विस कर रहे हैं उसका नाम लिखेंगे, उस जगह का नाम, सर्विस ऑफिस।
पैलेस ऑफ पोस्टिंग, कहाँ पर पोस्टिंग है, so district, pin code, pin code हो गया, डीडीओ कोड हो गया, पे लेवल हो गया, ये सब क्या करेंगे, भरेंगे। सर्विस ग्रेड कौन सा ग्रेड में आते हैं, डेट ऑफ एम्प्लॉय ज्वाइनिंग और रिटायरमेंट डेट, ए डिपेंडेंट डिटेल, मतलब आप पर कौन कौन डिपेंड है अपने फैमिली में, उसके सभी को ब्यौरा अंकित करेंगे, जैसे नाम हो गया, जेंडर हो गया। इसके अलावा बात किया जाए तो डेट ऑफ बर्थ, एज, सभी को एज डालेंगे, रिलेशन क्या है, इस तरह से सबका फ़ोटो भी अपलोड करना है। जो फैमिली को हम जोड़ेंगे और उस सभी को फ़ोटो अपलोड करेंगे। उसके बाद लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में सबमिट कर देंगे। इस तरह से फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। फिर इस फॉर्म को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद डीडीओ स्तर पर इसे सत्यापित कराएंगे, फिर उसको अपलोड करेंगे, तब आपका फॉर्म सक्सेस होगा। यदि इस मैनुअल को आप प्राप्त करना चाहते हैं तो देखिए क्या है, यूजर मैनुअल के अनुसार संबंधित सूचनाओं को अलग से भरा जाना है। और यह जो फॉर्म जो है वो कब तक शुरू होगा, शुरुआत तो हो चुका है और संकल्प संख्या एक सौ पचासी तेरह दिनांक इकतीस सात दो हज़ार तेईस एवं ऑनलाइन आवेदन करने से संबंधित मेनु यूजर मैनुअल उपयुक्त लिंक पर उपलब्ध है। जो आपको लिंक ऊपर दिया जा रहा है और वेबसाइट है, उस पर आपको ये कैसे भरना है उससे संबंधित मैनुअल आपका प्राप्त हो जाएगा। उक्त स्वास्थ्य बीमा योजना से लाभान्वित होने वाले सभी लाभुकों को निर्देश किया जाता है कि उक्त प्रक्रिया अनुरूप प्रथमता तीस नौ दो हज़ार तेईस तक, तीस नौ दो हज़ार तेईस तक अपना इनरोलमेंट करवाना सुनिश्चित करें, तीस नौ दो हज़ार तेईस तक, ताकि आपको स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ नियमानुसार प्रदान किया जा सके। फिर कहता है कि तीस नौ दो हज़ार तेईस के उपरांत भी, तीस नौ दो हज़ार तेईस के उपरांत भी लाभुकों के द्वारा शीघ्रातिशीघ्र अपना इनरोलमेंट विधिवत कराया जा सकता है। मतलब जो अंतिम तिथि के बात किया जाए तो अंतिम तिथि है तीस नौ दो हज़ार तेईस तक, है ना, प्रथमता दिनांक तीस नौ दो हज़ार तेईस तक। लेकिन ये आपका तीस नौ दो हज़ार तेईस के बाद भी ये इसको किया जा सकता है, शीघ्रातिशीघ्र, मतलब जितना जल्दी हो सके कर लेना है। अब देखेंगे ये जो योजना है किन किन को लाभ मिलेगा, तो ये योजना सभी क्षेत्र में जितने भी कर्मचारी कार्यरत है या सेवानिवृत्त हो चुके हैं सभी को ये लाभ मिलेगा। तो देखेंगे यहाँ पर किनको किनको लाभ मिलेगा, तो देख लेते हैं। राज्य विधानसभा के वर्तमान माननीय सदस्य, राज्य के सभी सेवाओं के कर्मी, सेवानिवृत्त कर्मी। क्या कहता है, राज्य के विधानसभा के कार्यरत माननीय सदस्य, अपने विधानसभा के जो सदस्य अभी कार्यरत है उनको भी, और राज्य के सभी सेवाओं के कर्मियों को भी, और सेवानिवृत्त कर्मी को भी। इसके अतिरिक्त स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के द्वारा स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने हेतु तथा अथा निर्धारित बीमा राशि का भुगतान कर निम्न वर्णित विधानसभा के पूर्व माननीय सदस्य, पदाधिकारी, कर्मी सम्मिलित हो सकेंगे। के विधानसभा के पूर्व माननीय सदस्य, अखिल भारतीय सेवाओं के इच्छुक सेवारत, सेवानिवृत्त एवं राज्य के अन्य सेवाओं में कार्यरत सेवानिवृत्त पदाधिकारी, कर्मचारी सभी लोग। फिर कहते हैं राज्य सरकार के विभिन्न बोर्ड, निगम, संस्थान, संस्था में कार्यरत सेवानिवृत्त नियमित कर्मी, राज्य सरकार के विभिन्न बोर्ड में जितने भी कर्मचारी कार्यरत है या सेवानिवृत्त हो चुके हैं, सभी को ये स्वास्थ्य बीमा का लाभ मिलेगा। और यहाँ देखेंगे तो राजकीय विश्वविद्यालय एवं उनके अंतर्गत अंगीभूत महाविद्यालयों में नियमित कार्यरत सेवानिवृत्त शिक्षकगण एवं शिक्षकेतर कर्मी, उन्हें विश्वविद्यालयों के कर्मचारी भी इसमें आएंगे और जो सेवानिवृत्त भी हो चुके हैं वो भी आएंगे। उन्हें सभी प्रकार के कर्मचारी या सेवानिवृत्त को लिए अच्छी खुशखबरी है। उक्त संकल्प के तहत राज्य कर्मियों, सेवानिवृत्त कर्मियों तथा परिवार के उन पर आश्रित सदस्यों को सम्मिलित के रूप में पाँच लाख रुपये प्रति वर्ष की अधि सीमा के अंतर्गत स्वास्थ्य बीमा लाभ किया जाना है। पाँच लाख रुपया की सेवा आपको मिलेगा, तो इसको भरना है। बहुत अच्छी खबर है। पहले लोगों को ओपीएस मिला, ओल्ड पेंशन जो बुढ़ापे का सहारा होता है, और फिर राज्य सरकार ने दिया स्वास्थ्य बीमा योजना पाँच लाख का, एक साल में पाँच लाख रुपया। तो अच्छी खबर। तो इस तरह से खबर पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद। फिर मिलते हैं ऐसे वीडियो के साथ, तब तक हमारे चैनल पर बने रहें।